वंदित्तु सब सिद्धे धूमचलमनो वमं गयिंपत्ते वोच्छामी समय पाहुळ मिनमो सुदकेवली भणियं महानुभाओं समय सारग्रंथ का अध्यन उत्तरार्ध और निर्जराधिकार गाथा 207 भव्यात्मों ये समय सार आत्म चिंतन स्वात्मा का चिंतन करने के लिए चित्यत्यन सरुभगवान आत्मा इसकी याद दिलाने के लिए समय सार उदय विवागो विविभव कम्मानम अनिदो जिनवरेहिं नदु ते मज्द सहावा जानक भावोदु अहमित्को आचारी स्री कुंद कुंद देव जिनोंने मुनियों के लिए मुल आचार लिखा है और स्रावकों के लिए रयन सार ग्रंत ऐसे स्री कुंद कुंद देव जिनोंने भगवंतों की भक्ति करते वे दस भक्ति लिखी है सिद्ध भक्ति चारित भक्ति योग भक्ति शुर्फ भक्ति आदिक ऐसे स्री कुंद कुंद देव समय सार में कहते हैं उदय विपाक हा विविधा हा कर्म नाम वर्नितो जिन वरही नतु तेमं सहा सुभावा हा ज्यायक भावस्त तु अहम एक हा वो कहते हैं कि कर्मों का उदय का विपाक कर्मों का उदय जो फल देता है वो अनेक प्रकार का है विविधा हा नाना प्रकार का है ऐसा किनों ने कहा है स्री जिनेंदर देव ने जिनेंदर देव ने ऐसा कहा है कि कर्मों का विपाक अनेक प्रकार का है न तू ते मम सभावा हा, वो कर्म का जो उदय है, नाना परकार के फल है, वो मेरे सभाव नहीं है, तो क्या है? ग्याएक भावा हा, तू अहमें कहा, मैं एक ग्याएक भाव हूँ, इनका जानने वाला हूँ, क्यों इनका ग्याता हूँ, इनको देख रहा हूँ, जान रहा हू ये ऐसा चिंतन, ऐसी भावना ज्याता दिश्टावन करके और कर्म के उदे से होने वाले सुख और दुख का अन्भो करते समय उसमें तनमय नहीं होना दुख में दुखी नहीं होना, सुख में सुखी नहीं होना दुख में हाहा कार करके बिलाप नहीं करना कर्म का उदे है मेरा सुभाव इनको वेधन करने का नहीं है प्रतिवति इनको जानने मात्र का जानना मात्र मेरा काम है मेरा सुभाव है ये चिंतन ये चिंतन आप पध्यान वाद में सुनेंगे कर्मों का उदे विपाक जिने स्वर ने है विविज प्रकार कहा मेरे सभाव वे भी नहीं है मैंने तो सहच सभाव लहा मैं तो बस एक मात्र ग्यायक चैतन रूप परमात्मा हूं ज्यानी ऐसा चिंतन करता मैं कर्म रही सुधात्मा हूं बभ्यात्मा हो यह वस्था यह ज्यानी की वस्था कर्मों का उदे विपाक नाना प्रकार कहां वो मेरा सभाव नहीं है मैं घ्यायक याता अदृष्टा मैं घ्यायक हूं मैं जानने वारा मात्र हूं सम्यचजिस्टिका चिंतन टंकोत कीर्ण पर्मानंद ज्यायक एक सभाव हम यता कारणा सम्यक्दृष्टि ही सामानेन सपर सरूपव एवं जानाती इती भनितम सम्यक्दृष्टि ज्यानि टंकोत कीर्ण पर्मानंद ज्यायक एक सभाव सरूपव अपनी आत्मा का चिंतन करता हुआ जानता हुआ जानता हुआ, शुख दुख रूप से परनत नहीं होता है, आगे इसी बात को पना कहते हैं, पुग्गर कम्मम रागो, तस्त विवागो दव, हवद एसो, नद एस मझ भावो, जानग भावो दू अहम इको, उना आचारद्यों कहते हैं, गाथा 208, गाथा 208 में कहते हैं, ये पुद्गर कर्म, और इससे उत्पन हुआ जो राग है, ये जो राग है परनामों में किसी के अपती प्रीती प्रेम इसने है, ये राग, ये भी पुद्गर कर्म का उदे ही है, इसका जो उदे आता है, तो ये भी जो है, नद एस मझ भावा, ये भ एक हूँ, जिन में जोती सुरूब में एक हूँ, सम्यद्रष्टी निजपर के भेद ज्यान में ततपर रहता है, है पुद्गर कर्म राग उसका फल उदे सयम अनभावता है, फिर भी ये मेरे भाव नहीं, नहीं इन भावों का करता मैं, मैं ग्यायक एक सभावी हूँ, अग पुद्गर कर्म राग, ये भी मेरा सभाव नहीं है, मैं ग्यायक एक हूँ, इस वकार से बार बार चिंतन करता है, विचार करके देखा जाएतो, टीका कार, स्री अमरत्चन सूरी और स्री जैसेन स्वामी कहते हैं, कि जैसे यहां, पुद्गर कर्म राग, राग सरूप, और जैसेन स्वामी ने वहां क्रोध सर्द रखा है, जो भी हो, आगे टीका में कहते हैं, कि क्रोध मान माया लोग, राग देश मोह, साथ हुए, और कर्म नो कर्म, और मन बचन काय, और पांचों इंद्रिया, यानि कर्ण, चक्षू, घ्राण, रस्ना और इस्पर्शन, कि आगे शोला सूत्र हो गए इन सोलहों में गाठा को घटित करना, अर्थात इस गाठा में, राग की जगे, क्रोध, पुनाहमान, पुनाहमाया, लोग, ऐसे इन सोलह पदों को घटाकर शोला गाठा हैं मना लो, मैं कई बार ऐसे सोला गाथाएं बना बना कर तिंतन करती रहती हूँ जैसे कि पुगल कम्मम कोहो तस्विवागो दयो हो देसो ऐसे ही पुगल कम्मम मानो ऐसे पुगल कम्मम मायो पुगल कम्मम लोहो हादी वहाँ पर गाथा में उस जगे परवर्तन करकर के ये 16 गाथाएं बन सकती है बनाई जानी चाहिए और उनका चिंतन करते रहना चाहिए कि ये पद उसमें घटित करकर के कि न मेरा राग है सभाव है न मेरा द्वेश ये सभाव है मोह सभाव मेरा नहीं है कर्म और नो कर्म मेरे सभाव नहीं है मन मचन का कोई भी मेरा सभाव नहीं है ये इंद्रियां ये कोई मेरा सभाव नहीं है ये सब द्रभी कर्म के निमित से सरीर की रचना सरीर के आश्रित कर्म का उदे द्रभी कर्म और भाव कर्म और नो कर्म तीनों ही मेरे से प्रता के भिन्ह है, सरता मेरे सभाव नहीं है इस प्रकार का चिंतन, बारम बार चिंतन, यही जो है अध्यात्मिक्ता की एक सीड़ी अध्यात्मिक्ता की एक सीड़ी है, अध्यात्मिक्ता की एक सीड़ी है और यही एक दिन अध्यात्मिक करस को चढ़ाएगी मैं चिंतन कर रही थी कि सचमुझ में जिनके गारहस जीवन में भी जैन धर्म का ज्यान रहता है तत्तों का चिंतन रहता है स्वाध्याय रहता है वो कैसी भी परिस्तिती में किस प्रकार से चिंतन करते हैं एक हमारे सामने बहुत सुंदर उदहरन याद आता है मर्यादा परसुतम स्री रामचंदर के समय का उनके भराता सत्त्रुगन मतरा को जीतने के लिए चले और जा करके वहां के राजा मतरा के राजा मधु जो की रावन का जमाई था उसका सूर रत्न अपने अधिकार में कर लिया पूरे आविद सारा पर अपना अधिकार कर लिया युद्ध छिड़ गया भोद भेंकर इद्ध हो रहा था जब भेंकर युद्ध में संगराम भूमी में युद्ध भूमी में शत्रुग्न का और मधू का युद्ध भेंकर सेना का सम्हार चल रहा था इसी मध्य मधू अपने सूर रत्न का इस्टन करता है और जब उसे मालूम होता है कि मेरा सूर रत्न मेरे हाथ से चला गया शत्रु के हाथ में गया वो चिंतन करता है, वो हो, मैंने समय रहते अपने आत्मा का कलान नहीं किया, तो अब क्या करूँगा, अब युद भूमी में मरना, जदपी वेभार में वबीरगती है, किन्तु चित्चे चत्र भगवान आत्मा को मैं भूर गया, चिंतन करते हुए तत्चन ही उसी समय घाय लवस्था में अनेकों बाणों से छिन्न भिन्न छेसरी छिदा हुआ था, एकदम ऐसी स्थिती में भी हाथी पर वैठे वैठे उसने, देखे पदम पुराण में कितनी सुन्दर पंक्ती है, वो आचारिद्यों कहते हैं, क्या कहते हैं, वो कहते हैं, एवं सद्ध्यान मारुयो, ट्यक्त्वा ग्रंथम दोयात्म कम, जब्यतो गज प्रष्ठस्थो मधू के सानपानयत, उसी समय वो चिंतन करता है कि संस्तर, त्रण, भूमी आदी कि समय कुछ भी नहीं, केवर क्या है, उसने सद्ध्यान याद्ध्यान का अलम मने करके, और ग्रंथम दोयात्म कम, दोनों प्रकार के परिए, वाह अभियंतर परिए का त्याक किया, कैसे त्याक करेगा, हाथी पर बैठा बैठा, कुछ पूरे बस्तर भी नहीं उतार सके होंगे, द्रब्य तहा, द्रब्य से, वाहिय में, गज के पीश पर बैठा हुआ, गज के उपर, हाथी के उपर बैठा हुआ भी ओ, मधू, केसान अपाने, केस उखाड़ा, केस उखाड़ ना रगाया, क्या उसमें सारे परिग्रे का, सारे वस्तरों का त्याक कर पाए होंगे, गायल इस्ति में उतार पाए होंगे, नहीं उतार पाए, किन्तु अभ्यंतर मन से, मन से, मन के उप्योग से, भावों से, कुछ उसने वाहिय भ्यंतर परिग्रे का त्याक करके हुए, और केसों को ख पहरना शुरू किया। Uसी समय क्या होता है। और क्या कहते हैं नमस्कार पराय नहां नमस्कार करके कहते हैं कि है साधू चंत अब्यम मुझे श्मा कीजिए मुझे श्मा कीजिए सादू कहते हैं उसे सादू कहकर समोधित करते हैं और उसी समय वो अपने प्राणों को छोड़ करके मर करके और सनत कुमार सर्ग में देव हो जाता है सानत कुमार सर्ग में उत्तम देवपत को प्राथ कर लेता है तो भव्यात्माओं यह इस्थिती किन की आती है जो बारम बार बारम बार इस परकार का चिंतन करते रहे थे मैंने स्वयम देखा है संग में सन 1979 में आचारिस्त्री सिवसार्जी महाराज का संग सन 1968 का चातुर माष परताब गढ़ में करके महावीर जी के लिए विहार किया संग में हम सब सादु साद भी थे संग का विहार चल रहा था मार्ग में एक ब्रमचारी जी साथ में ही थे जो पुराने नागोर के निवासी थे जिनका नाम था चांदमल जी और जो थे ब्रमचारी जिन्हें गुरुजी के नाम से संग में संभोधित करते थे सब गुरुजी गुरुजी कहते थे हम लोग भी गुरुजी कहते थे बहुत सरड़ पढ़नामी थे और बहुत ब्रधावस्था थी छीन थे किन्तु यद्धभी मार्ग में अनिक प्रकार की समस्यां आती हैं 8-8-10-10 किलोमेटर संग चलता था कहीं ठेहरने में कमरे की व्यवस्था नहीं है सरजी का दिन कहीं कुछ कमी है कहीं कोई कमी है मैं सब अन्हो कर रही थी देख रही थी उनसे चुकि मेरा मेरे प्रति उनका वासर विशेश होने से कई बार जो है वो अपना सुग्दु मुझे कहा करते थे और संग में इसलिए रह रहे थे कि मेरी समाधी अच्छी बन जाए क्यों इसलिए वो संग के साथ चल रहे थे आकस्पिंग भवानी मंडी में चतुर दसी का दिन था पूरा संग उपर में प्रतिक मण कर रहा था वो सुबह ही बोले थे कि महराज जी मेरी नाड़ी आज जो है कुछ गरवर है, कुछ रुक-जुक के टल रही है तो सब लोग हुष लिए बिले भाई जी तो हाई हैं, अपनी नाड़ी देख लिया, अच्छे-च्छे बोल रहे हैं, बात कर रहा हैं और कहे रहे मेरी नाड़ी गड़बड है हसी में बात टल गई सब लोग उपर चक्त मध्धान में लगवक तीन बजे सब उपर प्रतिकमण शुरू हो गया उन्होंने मुझे नीचे रोका उन्होंने माता जी आप तो मुझे पार सुनाओ और मैं बैठ गई उन्हें अध्यात्नी पार सुना रही थी परमानंद सुयुक्तम निर्वकारम निरामियम आदी पार सुना रही थी परमानंद इस्तोत आदी पार सुना रही थी सुनते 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 एकदम जब मैंने देखा कि अब इनकी सांस कुछ बढ़ रही है एकदम मैंने लगभग पांच बजे का साड़े चार बजे का समय था मैंने उपर सुतना भेजी कि सब संग नीचे आ जाए आचारी स्री सब साथमों को लेकर एक नीचे आ गए आते ही कमरे में प्रिवेश किया देखा अब इनकी जो है स्थिती सचमुझ में जाने की है उसी समय उन्होंने वस्तर का त्याग करा करके और उन्हें मुने भोशित कर दिया और हमारे पास कही कमरे में पिछी थी एक अधिक पिछी हम लोग रखते थे साथ में इसलिए कदाचित कतित किसमें कैसी स्थिती आ जाए तो एक पिछी एक दो पिछी संग में अधिक रखी जाती थी लागर पिछी जिया उनके पार रख दिया उसमें न तो कोई संस्कार किये जा सकते हैं कोई संभावना ही नहीं है किन्तु उन्हें मुनी कह दिया और वो भी सावधान थे सचेत थे महामंदर का स्वन करते करते चिचेत इंसर भगवान आत्मा भिन्य सरीर भिन्य चिंतन करते करते सुनते सुनते उसी समय कुछी इछड में उनके प्राण निकल गए समाधी पूरग मरन हुआ साधू उन्हें दो दिन पहले ये दो चार घंटे पहले अगर सावधानी भी से सोती है दिक्षा भी दी जाती है दोनों बाते हैं और ज़लूरी नहीं कि उस समय कोई मुनी ही हो राजा मधू के सामने कोई मुनी नहीं थे उन्होंने केस दोच किये और भाव से मुनी बन गए तो भव्यात् आधी के समय सिद्ध करने की प्रक्रिया आचारी महराज कहा करते थे कई बार हम लोग कुरानी पिछी जो स्रावकों को देते हैं तो कह कर देते हैं कि देखो घर में रखो किसी की अंतिम समय की सिद्धी हो तो संभव हो तो उन्हें बस निकाल कर उनके पाद पिछी रख दो कई दो आप साधू बनगे उसकी भावनाव में अंतर आ सकता है अब कोई साधू पहुँच जाए बहुत सीगली इस प्रकार से संबोधित कर देते हैं तो अंत समय संसकार नहीं किये जाते हैं किन्तु इसे भी एक प्रकार की दिख्षा मानी जाती है कि वो मुनिपत प्राप करके समाधिवन रण हुआ आदी तो भव्यात्माओं ये समय सार जिनका चिंतन बारंबार चलता रहता है उनके लिए अंतिम जण में काम आ जाता है और नहीं तो क्या होता है हास्पिटल में एक समय सारी थे बहुत समय सार का जिन्दिगी भर समय सार समय सार अठते रहे और अंतिसमे हास्पिटल में नाग में नली थी ऐसी इस्तिती में प्राण निकले भव्यात्माओं तो वो समय सार काम नहीं आया समय सार काम उन्हीं के आता है जिनके आंतर समय समाधी बन जाती है तो भव्यात्माओं समय सार का चिंदन करते हुए हमेशा ये भावना भाव कि है भगवन आंतिम छण तक ये समय सार मेरे काम आवे आंतिम छण में भी ये समय सार तभी उसका उपयोग है ये समय सार हमारे और आपके जिएन में साकार बने यही प्रेनार मंगल